दोस्तों स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel digitaldoor में। दोस्तों आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं चार ऐसे मेथड्स जिसके थ्रू आप अपने नए ब्लॉग या फिर अपनी नई वेबसाइट पर फ्री में अनलिमिटेड ट्रैफिक लेकर आ सकते हैं। वो चार मेथड्स कौन से हैं और उनको किस तरह यूज़ करना है, अगर यार आप ये जानना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक बिना स्किप करे ज़रूर देखना। मैं आपको यार गारंटी दे रहा हूँ जो चार मेथड्स मैं आपको बताने वाला हूँ इससे आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आएगा ही आएगा। और यार मैं आपको एक बात बता दूं, जो चार मेथड्स मैं आपको बताने वाला हूं इसके ज़रिए ही मैं अपने नए ब्लॉग पर ट्रैफिक लेकर आया था और मैं आपको यार गारंटी दे रहा हूं ये चार मेथड्स आपके नए ब्लॉग पर भी ज़रूर वर्क करेंगे, ठीक है। तो यार अब आपका और टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं वो चार मेथड्स कौन से हैं। सो दोस्तों जो हमारा सबसे पहला मेथड है वो है फेक आईडीज़। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि यार फेक आईडी से अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक कैसे लेकर आ सकते हैं। तो देखो यहाँ पर मैं अपना फेसबुक अकाउंट ओपन करता हूँ और आपको बताता हूँ कि आप किस तरह फेक आईडी से अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हैं। तो यार देखो आपको यहाँ पर ये आईडी दिख रही होगी अंजलि त्यागी के नाम से, ठीक है। ये मेरी ही एक फ़ेक आईडी है जो आई थिंक मैंने मार्च या अप्रैल में बनाई थी, ठीक है। तो सबसे पहले आप यार इसका नाम चेक कर लो और इसका बायो, ठीक है। <laughs> कहीं गलती से भी इस नाम से रिक्वेस्ट आए तो एक्सेप्ट मत करना और गलती से भी इस आईडी पर रिक्वेस्ट मत भेज देना, ठीक है। आपका तो कुछ नहीं होगा पर मैं आपसे मज़े ले लूँगा, ठीक है। एक बार इसकी आपको मैं प्रोफाइल पिक्चर भी दिखा देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि हाँ भाई ये इसकी प्रोफाइल पिक्चर है। इस आईडी पर गलती से भी रिक्वेस्ट नहीं भेजनी है, ठीक है, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। चलो ठीक है, ये तो रही यार मजाक की बात। अब मैं आपको बताता हूँ कि यार किस तरह यहाँ से ट्रैफिक लेकर आ सकते हो, ठीक है। तो यार देखो आपको पता है कि जो लड़कियों की आईडी होती है ना, इन पर फ्रेंड्स जल्दी बढ़ते हैं बहुत, है ना, मतलब इनको रिक्वेस्ट बहुत आती हैं। अब बाकी लड़कियों के ऊपर डिपेंड होता है कि वो उनकी एक्सेप्ट करें ना करें रिक्वेस्ट। अब जैसे देखो यार ये मेरे यहाँ पे फ्रेंड्स दिख रहे होंगे आपको छब्बीस सौ तिरासी, है ना, छब्बीस सौ तिरासी फ्रेंड है, ये मेरे एक महीने में ही हो गए थे, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार मैंने बढ़ाई क्यों नहीं, तो यार देखो सबसे पहले मैंने यहाँ से तो ट्रैफिक खूब लाया अपनी साइड से, ठीक है। अब मैंने इसलिए नहीं बढ़ाया यहाँ पे क्योंकि कुछ एक महीने बाद मेरी ऑर्गेनिक ग्रोथ अच्छी होने लग गई थी, ठीक है, और मेरे को एडसेंस अप्रूवल भी मिल गया था। और आपको पता होगा एडसेंस अप्रूवल मिल जाता है तो अगर ज़्यादा ट्रैफिक सोशल मीडिया से आ रहा है एज़ कंपेयर टू ऑर्गेनिक, है ना, तो एडसेंस डिसेबल कर देता है। तो फिर मैंने यहाँ पे ज़्यादा वर्क करना बंद कर दिया था, ठीक है, कि यहाँ से ट्रैफिक भेजो अपनी साइट पर। तो यार देखो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप इस जैसी पाँच फेक आईडीज़ बना लो, हाँ फेसबुक पे लिमिटेशन होती है पाँच हज़ार फ्रेंड्स तक की, है ना। आप सोचो पाँच आईडी बना लोगे तो आपके हो जाएंगे पूरे पच्चीस हज़ार फ्रेंड्स। अब देखो यार पच्चीस हज़ार में से ज़्यादा से ज़्यादा नहीं, मैं मानता हूँ चलो आपके दो से तीन हज़ार क्लिक्स आ जाएंगे ब्लॉग पर अगर आप शेयर करोगे। दो से तीन हज़ार तो बहुत होते हैं, आपको भी पता होगा, ठीक है।
अब ऊपर से देखो यार, आप अगर और ट्रैफिक लाना चाहते हो तो देखो क्या करना, पर्सनली डीएम करना लोगों को। देखो आपको मैं अगर अपने यहाँ पे मैसेज दिखाऊं तो देखो कितने रिक्वेस्ट आ रखी हैं सबसे पहले तो। अब देखो क्या करना है आपको, मैसेजेस में जाके लोगों को जाना है उनके मैसेज इनबॉक्स में और जाना है कि भाई देखो ये मेरी साइट है, ठीक है, भाई मत बोलना <laughs> दोस्त बोलना वरना बुरा मान जाएंगे वो। कहना यार ये मेरी साइट है, एक बार ज़रा इस पर जाकर विज़िट कर लो, ठीक है, और इसको अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाना, इंस्टाग्राम स्टोरीज़ पे लगाना, और हो सके तो अपने दोस्त को भी शेयर कर देना, ठीक है। ऐसा मैंने खुद करा है और और लड़के करेंगे यार ऐसे, लड़कियां बोलते हैं तो करते हैं बंदे, ठीक है। ऐसे करना, आप सोचो यार आपको वहाँ से भी कितना अच्छा ट्रैफिक आएगा इस तरीके से करने से भी, है ना। और फिर क्या करना, आप ऐसा करना दो तीन आईडीज़ और अपनी इंस्टाग्राम पे भी बना लेना, अपना अकाउंट ओपन रखना, ठीक है, अकाउंट ओपन रखना और उस पर हो सके तो फ़ोटोज़ डालते रहना तीन चार दिन में, फ्री स्टॉक से उठाकर जेन्युइन फ़ोटोज़, ताकि लोगों को लगे हाँ भाई फेक अकाउंट नहीं है, प्रॉपर हाँ सिंपल अकाउंट है ये, है ना, कोई फेक अकाउंट नहीं है। और देखो यार फेक आईडीज़ अगर आप बना भी रहे हो तो उसका कोई कुछ मिसयूज़ मत करो, है ना। मेनली अपने ब्लॉग के ट्रैफिक के लाने के लिए यूज़ करो, मिसयूज़ क्या करना, ठीक है। और मैं सच बताऊं तो यार जो मेथड मैं आपको ये वाला बता रहा हूँ ना, ये अभी तक किसी बंदे ने भी बताया नहीं होगा आपको यूट्यूब पर। और यार अगर आपको ये मेथड पसंद आया ना, बिल्कुल ज़रा सा भी पसंद आया अगर आपको, तो यार सबसे पहले वीडियो को पॉज करो और कमेंट करके बताओ कि यार आपको ये मेथड कैसा लगा, ठीक है। अगर मस्त लगा है तो मेथड यार कमेंट करो तुरंत कि हाँ भाई यार मज़ा आ गया यार ये मेथड जानकर, भाई कसम से यार, ठीक है। तो चलो अब बढ़ते हैं अपने सेकंड मेथड की ओर और, जानते हैं कि वो क्या है। सो, दोस्तों जो हमारा सेकंड मेथड है वो है मीडियम डॉट कॉम। तो देखो मीडियम डॉट कॉम एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर लोग अपने आर्टिकल्स को पब्लिश करते हैं और साथ ही अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक भी लेकर आते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहले मैं इस वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ न्यू टैब पर और आपको बताता हूँ कि आप इस वेबसाइट को यूज़ करके अपनी वेबसाइट पर कैसे ट्रैफिक लेकर आ सकते हो, ठीक है। तो देखो सबसे पहले आप करना क्या कि इस वेबसाइट पर अपना जीमेल अकाउंट से इसको साइन इन कर लेना, ठीक है, या फिर आप अपनी फेसबुक आईडी से इसको कनेक्ट कर लेना। जब आप सक्सेसफुली अपना अकाउंट यहाँ पर क्रिएट कर लोगे तो आपको यहाँ पर अपनी एक प्रोफाइल शो होगी, जैसे आपको यहाँ पर देखो मेरी शो हो रही होगी, है ना, इसी तरह आपको भी अपनी यहाँ पर एक प्रोफाइल शो होगी। आप सिंपली अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना। जब आप अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करोगे तो आपको देखो यहाँ पर राइट आ स्टोरी वाला सेक्शन दिखेगा, ठीक है। आप सिंपली इस पर क्लिक करना। अब देखो आपको करना क्या है, जैसे सपोज़ आपने अपनी वेबसाइट पर अपना एक आर्टिकल लिख रखा है how to lose weight in fourteen days, ठीक है। तो आप करना ये कि आप अपने उस आर्टिकल का टाइटल कॉपी करके, ठीक है, एज इट इज़ यहाँ पर पेस्ट कर देना। फिर उसके बाद करना क्या कि अपने उस आर्टिकल के शुरू के दो से दो सौ से तीन सौ वर्ड्स, ठीक है, कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना। और उसके बाद रीड मोर करके अपने उस आर्टिकल का लिंक यहाँ पर पेस्ट कर देना और यहाँ पर सिंपल पब्लिश वाले बटन पर क्लिक कर देना, ठीक है। अब देखो होगा क्या कि ये जो आप मीडियम डॉट कॉम पे आर्टिकल लिख रहे हो ना अपना, कॉपी पेस्ट करके अपने उसी ब्लॉग का, तो क्या होगा कि ये विद इन सेवन से सेवन टू टेन डेज़ के अंदर गूगल में टॉप फिफ्टीन या फिर टॉप टेन में रैंक हो जाएगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि देखो जो मीडियम डॉट कॉम है इसकी जो अथॉरिटी है बहुत हाई है। जैसे देखो आपको यहाँ शो हो रहा होगा नाइन्टी फाइव। तो यार देखो आपको भी पता है जिसकी अथॉरिटी हाई होती है गूगल उसको ज़्यादा प्रायोरिटी देता है ना। फिर गूगल इतना ज़्यादा चेक नहीं करता कि वो कंटेंट किस तरह का लिख रहा है, कॉपी लिख रहा है या फिर यूनिक लिख रहा है। वो कुछ भी लिखेगा ना अपनी साइट पर, उसका आर्टिकल रैंक होगा होगा। क्यों? क्योंकि उसने गूगल के गूगल पर अपना ट्रस्ट बना लिया है और अपनी एक अच्छी अथॉरिटी बना ली है, ठीक है। तो फिर वो कुछ भी लिखे अपनी साइट पर, वो गूगल में रैंक हो गई होगा। बस आप एक बात का ध्यान रखना कि जिस कीवर्ड पर आप मीडियम पर अपना आर्टिकल लिख रहे हो उस कीवर्ड पर पहले किसी और बंदे का मीडियम का आर्टिकल गूगल में रैंक ना हो रहा हो, ठीक है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि देखो यार जितना मैंने नोटिस करा है कि जिस कीवर्ड पर पहले ही किसी और बंदे का मीडियम का आर्टिकल रैंक हो रहा हो, उस केस में हमारा भी मीडियम का आर्टिकल रैंक हो, वहाँ पर चांसेस थोड़े कम होते हैं, ठीक है। तो इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखना। अब देखो यार मैंने आपको ये मेथड तो बता दिया है कि आप कॉपी पेस्ट करके मीडियम पर पब्लिश करके अपना आर्टिकल ऐसे करके आप अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हैं, ठीक है। तो आपका थोड़ा डाउट होगा कि यार वाकई में ही ये मेथड वर्क करेगा या नहीं। तो देखो आपका डाउट दूर करने के लिए एक बार मैं अपने स्टैट्स चेक करा देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि मेरे मीडियम के आर्टिकल पर कितने व्यूज़ आ रखे हैं, ठीक है। एक बार मैं अपने यहाँ स्टैट्स वाले बटन पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यार मेरे को यहाँ कितने व्यूज़ आ रखे हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक बार अपने आर्टिकल्स चेक कराता हूँ। ये देखो, ये है मेरा एक article best swag status and quotes, इस पर 5.4 के व्यूज़ व्यूज़ आ रखे हैं। एक है heart touching friendship quotes in Hindi, इस पर 5.6 के व्यूज़ हैं। एक बार मैं देखो आपको दिखा देता हूँ कि मैंने किस तरह आर्टिकल यहाँ पर पब्लिश कर रखे हैं, ठीक है। अब आप देखो खुद ही देख लो कि 5.6 के व्यूज़ हैं तो मेरे को आराम से हज़ार से 1200 का ट्रैफिक आ चुका होगा, है ना, उस टाइम जब मेरी वेबसाइट नई नई थी। तो इस तरह आप भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब ये देखो मेरा है best swag status and quotes वाला आर्टिकल। हम्म, ये देखो यहाँ पे मैंने अपनी वेबसाइट से थोड़ा सा कंटेंट कॉपी कर लिया था, ठीक है। और फिर उसके बाद उस आर्टिकल की यहाँ पर लिंक रीड मोर करके उस आर्टिकल की लिंक डालकर यहाँ पर इसको पब्लिश कर दिया था, ठीक है। तो इसी तरह आपको भी करना है, ठीक है। अब आप देखो, आप इसमें एक चीज़ और भी कर सकते हो, क्या, जैसे सपोज़ कि आपने एक आर्टिकल, ओ सॉरी, आपने एक कीवर्ड फाइंड कर लिया, ठीक है। उस कीवर्ड का नाम है बेस्ट एफिलिएट प्रोग्राम्स, ठीक है।
और आपने उस कीवर्ड पर, ठीक है, अपनी वेबसाइट पर आर्टिकल नहीं लिख रखा, तो आप क्या करना, उस कीवर्ड पर मीडियम डॉट कॉम पर सीधा आर्टिकल लिख देना। तो देखो इससे आपको क्या बेनिफिट होगा। सबसे पहला बेनिफिट ये है कि आपका यूनिक कंटेंट हो जाएगा, तो आपको रैंकिंग में भी फ़ायदा मिलेगा मीडियम का, ठीक है। सेकंड चीज़ ये है कि आप मीडियम को अपना कॉम्पिटिटर नहीं बना रहे, तो क्योंकि देखो जो मैं आपको मेथड बता रहा हूँ कि आप कॉपी पेस्ट कर लो, इसमें क्या है कि आपको ट्रैफिक तो आ रहा है पर साथ ही साथ आप मीडियम को भी अपना कॉम्पिटिटर बना रहे हो। अब दूसरा जो मैं आपको केस बता रहा हूँ कि आप डायरेक्ट ही उस आर्टिकल को जो आपने कीवर्ड फाइंड करा नया, उसको आप सीधा मीडियम डॉट कॉम पर डालो, ठीक है, उस पर कंटेंट लिख करके बढ़िया सा। उसमें क्या होगा, देखो आप कॉम्पिटिटर नहीं बना रहे हो, ऊपर से क्या करना कि जो आपका कोई आर्टिकल होगा ना रिलेटेबल, जिस कीवर्ड पर आप लिखोगे मीडियम पर, उसको मीडियम पर मीडियम से लिंक कर देना, ठीक है। उसको आ, क्या कहते हैं, आप एक्सटर्नल लिंक दे देना। इससे क्या होगा कि आप अपना कॉम्पिटिटर भी नहीं बना रहे और आपको ट्रैफिक भी आ रहा है, ठीक है। तो आप इस तरह इस मेथड को यूज़ कर सकते हो। बाकी देखो मैंने आपको व्यूज़ दिखाई दिए हैं कितने कितने आ रखे हैं। और ये देखो ये है मेरा hundred plus best WhatsApp status वाला आर्टिकल, ये मैंने खुद लिखा था, ठीक है। और उस पर आप देख सकते हो पैंतीस के व्यूज़ आ रखे हैं। तो सोच लो आप मेरे को यहाँ से कितना ट्रैफिक आया होगा। तो गाइज़ ये था मेरा सेकंड मेथड जिसको यूज़ करके मैं अपने नए ब्लॉग पर ट्रैफिक लेकर आया था, और आप भी इस मेथड को यूज़ करके अपने ब्लॉग पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हो। तो दोस्तों बात करते हैं अब अपने हम थर्ड मेथड की। सो, दोस्तों जो हमारा थर्ड मेथड है वो है whatsapp group. आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो बहुत सारे whatsapp ग्रुप्स में ज्वाइन हो रखे होंगे और वहाँ पर अपने ब्लॉग के यूआरएल को भी शेयर करते होंगे, है ना। आ, जैसे कि लेट सपोज आपका कोई फूड ब्लॉग है, है ना, फूड रेसिपी ब्लॉग, तो आप लिखते होंगे कि भाई मेरा फूड रेसिपी, मेरी फूड रेसिपी रिलेटेड वेबसाइट है, ज़रा एक बार इस पर विजिट कर लो और बताओ कैसी है, है ना। पर वहाँ से आपको ट्रैफिक नहीं आता होगा। क्यों? क्योंकि यार जो आपके whatsapp ग्रुप में ऑडियंस है वो आपकी नीच से रिलेटेड ही नहीं है, तो फिर वो आपकी वेबसाइट पर विजिट क्यों करेगी, है ना, इंटरेस्टेड ही नहीं है वो। और दूसरी चीज़ ये है कि देखो अगर वो गलती से आपकी वेबसाइट पर आ भी जा रहे होंगे तो मुश्किल से वो पाँच से दस सेकंड स्क्रॉल कर रहे होंगे, फिर वहाँ से कट करके चले जा रहे होंगे, तो उससे आपको क्या फ़ायदा, है ना। तो देखो यार आपको करना ये है कि आपको ऐसे ग्रुप्स में ज्वाइन होना है जो आपकी नीश से रिलेटेड हैं। अब आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि यार अपनी नीश से रिलेटेड whatsapp ग्रुप किस तरह फाइंड करें। तो देखो आपको सिंपली करना ये है कि आपको गूगल पे जाना है और आपकी जो भी नीश है, जैसे लेट सपोज आपकी फूड रेसिपी रिलेटेड नीश है, ठीक है, तो आप गूगल पे जाके टाइप करना फूड रेसिपी, ठीक है, whatsapp ग्रुप लिंक, ठीक है। उसके बाद आपको जो भी साइट दिखे, फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर, आप किसी पे भी क्लिक कर देना, ठीक है। आपको हर वेबसाइट पे whatsapp ग्रुप्स के लिंक मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैं सिंपली यहाँ पर ये फर्स्ट वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। आप आपको जितनी भी लिंक्स मिलेंगे ना, आप वन बाय वन सब लिंक्स पे क्लिक करके, ठीक है, सभी ग्रुप्स को ज्वाइन कर लेना। जैसे मैं इस ग्रुप को, ग्रुप के लिंक को ओपन कर लेता हूँ नेक्स्ट स्टेप में, ठीक है।
तो देखो आपको यहाँ पे ज्वाइन चैट का बटन दिखेगा, ठीक है। आप सिंपली इस पर क्लिक कर देना तो आप इनके whatsapp group में ज्वाइन हो जाओगे, ठीक है। अब जैसे यार देखो आप लेट सपोज़ कि आप दस ग्रुप में ज्वाइन हो जाते हो, है ना, और हर ग्रुप में दो सौ बंदे हैं, तो दो सौ इंटू दस दो हज़ार, ठीक है। मिनिमम चलो हम मान लेते हैं अगर आपके दो सौ से ढाई सौ क्लिक्स तो आ ही जाएंगे अगर आप ब्लॉग शेयर करोगे हर ग्रुप में, ठीक है, दस के दस में। अब देखो पहली चीज़ ये है कि आपको ढाई सौ क्लिक्स तो आ ही जाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि देखो आपको यहाँ से टारगेटेड ट्रैफिक आएगा आपकी नीश से रिलेटेड, ठीक है। और तीसरी चीज़ ये है कि जो आपकी साइट पर ट्रैफिक आएगा, है ना, जो लोग आएंगे वो आपको अच्छा सेशन ड्यूरेशन दे के जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो आपकी नीश से रिलेटेड है, है ना, तुरंत बाउंस नहीं होंगे आपकी साइट पर। मैंने इसी मेथड को यूज़ करके जो अपनी नीश से रिलेटेड सारे ग्रुप्स को फाइंड करा था, है ना, जितने भी ग्रुप्स हैं अपनी मेरी नीश से रिलेटेड उनको ज्वाइन करा था, ठीक है। और इसी तरह मैंने अपनी website पर ट्रैफिक लेकर आया था। तो आप भी इस मेथड को यूज़ करके अपनी website पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हो। सो दोस्तों जो हमारा फोर्थ और लास्ट मेथड है वो है कोरा। आप में से कई लोगों ने इस website का नाम सुना होगा, आपने बहुत सी एसईओ वीडियोस भी देखी होंगी, तो आपने इस website का नाम बार-बार सुना होगा, है ना। तो मैं जल्दी से एक बार फटाफट आपको बता देता हूँ कि आप किस तरह कोरा का यूज़ करके अपनी website पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हो। सो, सबसे पहले मैं इस website को न्यू टैब पर ओपन कर लेता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि आप किस तरह इस website का यूज़ करके अपनी website पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हैं, ठीक है। तो देखो कोरा में आपको करना क्या होता है कि आपको यहाँ पर क्वेश्चंस फाइंड करने होते हैं, ठीक है, अपनी नीश से रिलेटेड, ठीक है, और उनका आंसर देना होता है। अब जैसे लेट सपोज कि आपकी एक गेमिंग नीश website है, ठीक है, आप उस पर action games, racing games, P S four games, है ना, इस तरह के आर्टिकल्स लिखते हैं। तो आपको यहाँ पर सर्च करना है, ठीक है, कोरा पर, जैसे आपको दिख रहा होगा सर्च कोरा वाला ऑप्शन, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सिंपली यहाँ पर सर्च करना है, जैसे आप फाइंड करना चाहते हैं एक्शन गेम से रिलेटेड क्वेश्चंस, ठीक है, तो आप सिंपल है सर्च करना। तो देखो आपको यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, है ना, देख सकते हो आप। तो आपको जो भी लगता है कि ये जो क्वेश्चंस हैं, है ना, पूछे गए हैं, ये मेरे ब्लॉग से रिलेटेड हैं, ठीक है, इनका आंसर करके मेरी website पर ट्रैफिक आ सकता है, तो आप सिंपली उस क्वेश्चन का आंसर करना है। तो मैं आपको समझाने के लिए सेकंड क्वेश्चन ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो फिर आप देखो, आप देख सकते हो कि इस क्वेश्चन का जो आंसर है बाईस लोगों ने कर रखा है। ये जो क्वेश्चन है which are the best action games for PC का, है ना। तो देखो आप देख सकते हो जो आंसर बंदों ने कर रखे हैं यहाँ पर ये बहुत लेंदी कर रखे हैं, है ना। तो आपको भी जो आंसर देने हैं बहुत डिटेल में देने हैं आंसर, है ना। मिनिमम आप पाँच सौ से छः सौ वर्ड्स तक का तो आपको कंटेंट यहाँ लिखना ही पड़ेगा, मतलब पाँच सौ से छः सौ वर्ड तक का आपको कम से कम आंसर यहाँ देना पड़ेगा अगर आप अच्छा ट्रैफिक चाहते हो अपनी website पर, है ना। और जो भी आप इस पर आंसर दोगे ना वो पूरा यूनिक होना चाहिए, ठीक है, कहीं से भी कॉपी पेस्ट नहीं होना चाहिए, वरना जो कोरा है वो आपका आंसर रिमूव कर देगा, ठीक है।
और देखो जब आप इसमें आंसर कर रहे होंगे ना कोरा पर, तो आपको इसके साथ साथ अपने ब्लॉग का यूआरएल भी इंसर्ट करना है, ठीक है। आप डायरेक्ट नेकेड यूआरएल मत डालना, आप उसको एंकर टेक्स्ट बनाना, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हो। मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि ये जो कोरा है, यहाँ पर जो लोग आंसर्स करते हैं इनको व्यूज़ भी अच्छे मिलते हैं, मतलब इनके आंसर्स पर व्यूज़ भी बहुत अच्छे आते हैं। जैसे कि मैं आपको एक बार इस आंसर के व्यूज़ दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो कि इस आंसर पर 1.5 के व्यूज़ आ रखे हैं, है ना। नीचे स्क्रॉल करते हैं, इस आंसर के व्यूज़ देखते हैं कितने आ रखे हैं। तो देखो आप देख सकते हो इसके हैं 7.9 के व्यूज़। तो आप सोच सकते हो कि इस इतने व्यूज़ आ रखे हैं तो इसको अगर इसने अपने ब्लॉग का यूआरएल यहाँ पर इंसर्ट कर रखा होगा तो इसको कितना अच्छा ट्रैफिक मिल रहा होगा। समझ लीजिए कोरा पर यहाँ पर लाखों तक भी व्यूज़ चले जाते हैं और लाखों तक व्यूज़ जा रहे हैं तो आप सोच लीजिए कितना अच्छा ट्रैफिक आएगा, है ना। अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि अगर आप हिंदी में कंटेंट लिखते हो अपनी वेबसाइट पर, है ना, या अगर आप हिंदी पर हिंदी में कंटेंट लिख रहे हो तो आप यहाँ पर हिंदी पर भी आंसर कर सकते हो, ठीक है। जो कोरा है इसने अपनी एक सब डोमेन और बना रखा है hi dot Quora dot com के नाम से, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर प्रॉपर आपको हिंदी कंटेंट मिलेगा, ठीक है। जो भी हिंदी यूज़र्स हैं ना वो यही वेबसाइट इसी सब डोमेन पर जाते हैं कोरा के, ठीक है। तो आप hi dot Quora dot com पर जा सकते हो अगर आप एक हिंदी राइटर हो, है ना, अगर आप एक हिंदी ब्लॉगर हो तो आप इस पर जा कर के अपने नीश से रिलेटेड क्वेश्चंस फाइंड कर सकते हो और उसके आंसर्स दे सकते हो। सो, दोस्तों ये थे वो चार मेथड्स जिनका यूज़ करके मैं अपने नए ब्लॉग पर ट्रैफिक लेकर आया था और जिनका यूज़ करके आप भी अपने नए ब्लॉग या फिर अपनी नई वेबसाइट पर ट्रैफिक लेकर आ सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और आपको ट्रैफिक को लेकर के जो भी डाउट है कमेंट करके ज़रूर बताना, आपके हर कमेंट का रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और दोस्तों अगर आप मुझे पर्सनली कांटेक्ट करना चाहते हो तो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, आप मुझे पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हो और अपने डाउट पूछ सकते हो। सो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ।